हेलो नमस्कार वेलकम बैक टू मा यूट्यूब चैनल से दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद करता हूं सारे स्वस्त होंगे मस्त होंगे फ्रेंड्स आगे हो मैं वापस एक बर फिर एक नहीं और बहुत इंफर्मेटिव वीडियो के साथ आज हम जिस टॉपिक पर बात करने वाले हैं देखो बहुत इंफर्मेटिव होने वाली है क्योंकि आपका फाइनल राउंड की रिजल्ट आपने देख लिया होगा जिसको अब जो भी सीड अलॉट हुई है चाहे वो फस्ट राउंड की हो या थर्ड राउंड की हो अब वो आपके हैं अब आपको वहाँ पर रिपोर्टिंग के बारे में सोचना है केवल एडमिशन के बारे में सोचना है अब जो लोग कन्फुजन में थे कि आप किसी भी राउंड में बैठे हो अब आपके पास बहुत सारे ओप्शन हो गया ऐसा देखो नहीं होता है क्योंकि नेशनल काउंसल क्या करता है वो उनको ट्रांसफर कर देता है आपकी नेक्स्ट अलॉटेड इंस्टीट में जब आप थर्ड राउंड का फिल कर रहे होगे एक बॉक्स के अंदर यह बहुत क्लियरली मैंचन था कि आप अपनी पुरानी सीट को रिटेन नहीं कर सकते आपक कुछ इंस्टीट मुझसे लोग रिक्वेस्ट कर रहे थे उन इंस्टीट के बारे मैं वन बाइवन बताऊंगा साथ में मैं आपके और जो कन्फूजन से उसको दूर करूंगा सो उमीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगे अगर अच्छी लगी तो यह चैनल को से इंस्टागें पर जोड़ सकते हो वहां पर भी आप मुझसे पूच सकते हो चलो आप बिना देरी के वीडियो शुरू करते हैं ओके सो फ्रेंड्स में सामने ये आई हम हाजीपुर के बारे में लोग मुझसे पूछ तो देखो में सामने ये पीडियाफ खुला हुआ हु जल्दी जल्दी आपके online classes चलेंगे from 28th यानि 20 October से ठीक है इसमें कोई आपको confusion नहीं होगा online आपको बैठना है regarding कोई भी platform जहां पर आपके classes करने होगा वो यह लोग mention कर देंगे या कहीं ना कहीं किया होंगी तो ऐसा कुछ भी होगा आप मेरे से पूर सकते हो मैं जह कहीं म physical reporting offline classes साथ में होंगी from 11th of November तो आपकी जो physical reporting है और offline classes वहाँ पर आपको जाना होगा 15th November को direct to the institute ठीक है fee deposit करनी है institutional fees and hostel fees दो आपके बास option है अब यहाँ देखो नीचे बहुत क्लेली मैंचे है what is institutional fee and what is hostel fee institutional fee आपके 17,960 है first semester की उसके बाद आपके hostel जो fee है वो लगबग 40,000 रुपय है 10.5 months के ठीक है मुझे लगता है यह बहुत clearly आपको समझ में आ गया होगा so यह आपके दोनों fee जो है एक 18 से पहले और एक 31st October से पहले समिट हो जाने चाहिए deposit हो जाने चाहिए online आपको payment करनी है कई जगों पर DD से होती है यहाँ पर online बहुत ही easily आप इसके website यहाँ पर दी भी हुई है ihmhajipo.net पर जाकर online fees payment कर सकते हो बहुत ही easily कोई आसी टेंशन के बाद नहीं है अब आप यह पर यह फीज आमांट पे कर सकते हो अगर आपको होसल जाहिए तो होसल का 31st से पहले अगर institutional fee normal first semester की तो 18 से पहले okay उसके बाद देखो online reporting आपको करनी है from 11th to 18th October ठीक है online reporting में आपको बैठना है कल से शुरू हो जाएंगी तो आप उसका ध्यान रखिएगा सारी information आपको मिल जाएगी जैसे ही reporting की होगी on the respective website document verification जो होगा आपका देखो यहां पर लिखा हुआ है fee के बाद ही होगा the classes are likely to be commencing from 28th October Wednesday okay देखो यहां पर लिखा ही हुआ है classes के बारे में आपके जो भी document verification आपकी fee के बाद ही होगा जुसलिए fee पैले पे कर देना यहां पर लिखा हुआ है उसके बाद नीचे आपकी जब जाओगे तो आपकी क्या कहते हैं सारी information देखो यह सब क्या recording है क्या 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 आपको ध्यान रखना है आपको क्या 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 लेकर जाना है documents तो यह साथ चीज़ यहां पर देखो mention है और इसमें ऐसा कुछ mention नहीं है online reporting के समें आपको य आपकी साथ चीज़ें तो वो लग फिल करते हैं तो बहुत ही simple way में ही यहां पर जो भी लिखाया आप खुद से कर सकते हो इसमें कोई confusion की बात नहीं है उनको फिर वहां पर upload कर देना है online तरीके से और कुछ ऐसा special और नहीं है तो मुझे लगता है हाजीपूर के बारे में जो confusion था वो दूर हो गया होगा कोई confusion है आप मेरे से Instagram पे पी पूछ सकते हो और comment करके भी पूछ सकते हो Okay so next institute के बारे में आपको बताने वाला हूँ बहुत जादा इसके लिए confused थे लोग बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी गुर्दासपूर के लिए So IHM गुर्दासपूर ने भी अपने information अपने notice डाल दिया है चलिए जानते हैं गुर्दासपूर के reporting के बारे में देखो first semester IHM गुर्दासपूर में ये mention है कि जो 9th October को है ये आपका final on हो गया पहला पॉइंट ही है online reporting and payment of balance fee amount अब देखो online reporting आपकी होगी यहां पर बहुत क्लिरली मेंशन है और payment fee देखो हर जगे fee payment करनी होती है ठीक है क्लास जूरों से पहले आपको fee payment करनी पड़ेगी 11th October से 17th October तक through google form which will be sent on first semester whatsapp group अब ये कोई whatsapp group के ऊपर ये कोई भेजेंगे आपको 17th October और 11th October के जो भी है वो first option पहले आपका google form एप होता है sorry google form एक website है आपको लिंक भेजेंगे उस पर click करने के बाद आपको जो भी online issue जैसे मुंबाई में भी google form से हो रहा है so इसमें भी google form से एक ऐसे basically form जैसा open होता है उसमें आपको अपनी details डालने पड़ती है उसमें uploading options होते हैं वो आपको fill करना पड़ता है so email ids वगरा दो कहां पर बहुत क्लिरली मेंशन है whatsapp group email ids of admitted students and will also be uploaded on the institute website यानि कि आपके पास अगर चलो whatsapp number नहीं है email id नहीं है तो यह institute की website पर डाल देंगे आप कहीं से भी बहुत ही clearly यहां लिखा है कि वो चीज़ें आपकी हो जाएंगी ठीक है तो 11 से September तक आपकी online reporting और payment और अगरा होगा इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है गुगल फॉर्म पे गुगल फॉर्म देखो यहां पर लिखा हुआ है ओरिंटेशन प्रोग्राम आपका या इन्डेक्शन प्रोग्राम जो है वह 18 को होगा जूम प्लैटफॉर्म पर जूम एक एप है आपको पता ही होगा ओनलाइन आपका होगा लिंक फॉर थे सीम विल बे अपलोडेट इन वाटसप ग्रूप या फिर इंस्टिटूट वेबसाइट पर मुझे लगता है यह भी आपका क्लेर हो गया होगा अठरा को आपकी 10 वज से शुरू होने की बात हो रही है और वोलंटरी बेसिस विद परेंट डेकलेरेशन कॉंसें आपको भरना पड़ेगा कि परेंट ने अलाओ कर दिया आपको जाने से और आपको जो भी इन्फॉर्मेशन है वो लास्ट वाप्टूबर तक बताएंगे और उसके बाद आपको रिजर्वेशन पॉलिशी है वो 19th October 1st list जो को 9th October को आ जाएगा और डिपोजिट होस्ट फी के लिए आपको पैसे वैसे पे करने पड़ेंगे ये सब चीजे मैंशन है वेट लिस्टेड कैंडिडेट्स 22nd 25th आपको हॉस्टल फी सेकंड लिस्ट जो हॉस्टल अर्टमेंट है उसका पे करना होता है उसके वाद यसाई चीजे में बहुत नॉर्मली लिखी हुई है कोई इसमें एक्स्ट्रा नहीं है इस से जादा कोई इंफर्मिशन नहीं है ब की का एक PDF मैंने अलएडी शेयर किया था अपने एक वीडियो में बद स्टिल उसमें पुद अच्छे से जापूर के बार भी नहीं बताया था तो अब में सामने जापूर का ओपन है आप इसको देख सकते हो आपको मिल जाएगा ऑनलाइन पर यह वेप साइट पर आप वहा लेकर जाना है फॉर यूनिफॉर्म डीटेल्स आपको उसमें ड्रेस कोड वगरा से आपको आपको अनलाइन मिल जाएगा लिखा हुआ है हॉस्टल अलॉट्मेंट आपका यह कांसलिंग रैंक के बेसिस पर होगा और फिजिकल रिपोर्टिंग के बाद ठीक है इंडक्शन इंस्ट्रक्शन फॉर पेमेंट के बारे में लिखा हुआ है यह चीजें आपको पेमेंट की हैं नेफ्ट इंटरनेट बैंकिंग वगरा से आपको पेमेंट करनी है यह लिखा हुआ है फर्स सेमेस्टर की इगनु फी 12700 वह अलग से सेपरेट होता है इगनु की वेब करना होता है वो सब आपको पता चल जाएगा डीडी वालों के लिए भी यह मैंशन है ठीक है पेमेंट कर यह चीजें लिखी हुई है यह प्रपोजल फॉर्म यह सब चीजें हैं फॉर्म्स होगे रहा है तो वह आप देखी लोगे अंडर्टेकिंग फॉर्म है कोई इस इं स्रीनगर की भी इंफॉर्मेशन आ गई है विच इस अवैलिबल अन वेबसाइट इस वेल आप महां जाकर भी देख सकते हो यहां पर देखो जो इंफॉर्मेशन दी गई है वो जादा कुछ इसमें मैंशन नहीं है वैस यह लिखा हुआ है कि आपको फिजिकल आप में भी जो इंफॉर्मेशन पर दीए है आप उसको फॉलो कर सकते हो आपको फी पेइमेंट भी जाकर करनी है वड़ेगी आएचम श्रीनगर में 18 अक्टूबर को आपके जो क्लासेज हैं एंड फिजिकल रिपोर्टिंग आपकी होगी इस से अदा कुछ इसमें एक ऐस आपको फीजिकल रिपोर्टिंग तो वहीं जाकर मिलेंगे तो यही था है अचम श्रीनगर के बारे में कोई डाउट होगी तो आप मुझसे पूच सकते हो अगर नहीं होगे तो फ्रेंड्स उमीद करता हूं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लग इन्फरमेटिव टॉपिक अगेन तब तक अपने रिखिए बहुत सारा ख्याल जय हिंद